नमस्त विद्यार्थिमित्र हरू, स्वागत सत अप्रहला एज़ी टीवी यूटीब चैनल मा विद्यार्थिमित्र हरू आज कोई एस वीडियो मैले कछे बारमा एकाउंटिंग विशेलियेर पडिड़नु भैगा विद्यार्थिमित्र अर्बुलाएगी तायर अवे रुष्टा याट्टेन मा केस वो देको सा तापलाएग क्याल्कुलेट अमाउंट आप कैस्पेट फर पर्चेस फ्रम दी फॉल्विंग इन्फर्मेशन माजी यो निमन वीवरान को आधारमा तापले छे खरित को लागी नगत भुकतानीको गड़ाना गरनु परनी ह अवे तापले क्वाटि मा पर्चेस गरिए एक याट्श पर्चेस को अमाउंट निगालनु परनी हुँँँँँछ अव तापले याट्व गूड्स वोल्विंग देको सा थ्री लाग 50,000 बिगिनिंग इन्वेंट्री 50,000 देको सा रा इंडिंग इन्वेंट्री 40,000 देको अवा तापले याट्व गरिणुप परते हुँँँँँँँच अवे तापले याट्विंग देको सा थ्री लाग 50,000 बिगिनिंग इन्वेंट्री Beginning Inventory, यहला आमी Opening Stock बनी बन्चाँ आई, रुपीज 50,000, अरको छ, Indie Inventory, आमी Closing Stock बनी बन्चाँ आई, Indie Inventory, रुपीज 50,000, अब हाई मिले के निकालनू पारने हुन्चा, Cash Paid for Purchase, अर्थात Purchase पू अमाउंट निकालनू पारने हुन्चा, अईना, ला, अब हाई मिले टेबल बनार गरपन शगनून्चा, अब हाई मिला थात्षा, Cost of Goods, शोल को फर्मुला की हुँ, इसको फर्मुला, Beginning Inventory, प्लोस, पर्चेज, माईनस, Indie Inventory, अब हाई मिले, अमाउंट आख दिन्वाला, Cost of Goods, शोल को अमाउंट का दियो, Cost of Goods, शोल का अमाउंट का दियो अब बिगिनिंग Inventory का माउंट का दिशा, 50,000 शा, अब आम लिए पर्चेज ता निकालमु परने हुँँँछ, अब यहां पर्चेज लिख दियो, माईनस, Indie Inventory का माउंट का दिशा, 40,000, अब यो 3,50,000 ला यहां राखाँ, इकोईल टू, अब यो 50,000 माईनस 40,000 का दि यहां दिखाँ डू, 3,50,000 माईनस 10,000 ला यहां निकालमु परीज हुआज, अब यो 3,50,000 वा यहां दिखाँ डेर्फूर, ्कैसस पैट परिज परीज का दिखाँ दिखाँ, एलिवा निकालमु पर्चेज ब युआयो, अब याल लिखाँ, अब यहां लिखाँ, अब य 11 को solve गना गई रहाँ छो वै question number 11 अब यह solution लेख और question number 11 के लेखे को सा पढ़ाँ था if ordering cost per order रुपीज 300, carrying cost per unit is 2 and annual requirement are 30,000 units, find out economic order quantity I am like ordering cost per order देखो सा, carrying cost per unit देखो सा रा annual requirement देखो सा अब आब EOQ निकालनों पार नेखो, अब यहाँ given लेखों, given information, given लेखों अब खेके देखाँ आच्छा, आमी as it is SR हों है, शूर्मान लेखों ordering cost per order यहला आमी ओ ले दिनोट कर चूँँँँँँगाई, equal to rupees 300, अर वाचा carrying cost per unit यहला आमी C ले दिनोट कर चूँँँँद लेखों है, कदीशा, 2 per unit अरगो annual requirement देखो सा, यहला आमी एले दिनोट कर चूँँँँँँँद लेखों है, कदीशा 30,000 units क्यों नेर्श रा हामिलाए क्वेशन लेक्खे पत्त लगावनों स्वोध्येकुछ एकोनोमिक आडर पॉन्टिटी यहला हमें EOQ लेक्षो है अब यह निकालनों पर्यू अब हामिलाए थाच्छ EOQ निकालने फर्मुला क्यू अब विद्यात्यमित्र हरू यह EOQ निकालने बनेखो 30,000 हो इन्टु ओ बनेखो 300 हो आए लब है टू ले डिबाइड़ गरों अब विद्यात्यमित्रारू यह तीन टा मॉल्टिपलाई गरों था यह तीन टा मॉल्टिपलाई गरों ता यह कती हुन्छ 18 lakh हुँँछ हुँछ अब यह टूले 18 lakh लाए डिवाइड गरौ कथी हुँछ हुँछ अब यह कथी हुँछ 9 lakh हुँछ अब 9 lakh को स्क्वाइड रूट कथी हुँछ 3000 हुँछ यह यूनिट्स मा आइडला विद्यार्थिमित्र हरू हमिले यह सेरी EU कियो निकालना सक्छ एदी गारे बशी तपाइको या वान मार्क आउंशा आजोगो वीडियो तपाला कस्ता लाइगों लाइक फामें शेर गरा नहीं शेर गरा नहीं शेर ला अस्ता दन्यवाद